hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग। और आज मैं कर रही हूँ अपने घर के सारे दरवाज़ों की सफाई। और दरवाजे जो थे काफ़ी दिनों से गंदे हो रखे थे, टाइम नहीं लग रहा था साफ़ करने का। और दूसरा जो है दरवाज़ों का जो कलर है वो लाइट कलर का पेंट हो रखा है, तो इसलिए भी जो है बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, बहुत जल्दी साफ़ सफाई की ज़रूरत पड़ जाती है इसमें। और जो डार्क कलर के होते हैं, जैसे ब्राउन से कलर के जो होते हैं, लकड़ी वाला जो कलर होता है जिसमें, उसमें इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, उसमें सिर्फ पॉलिश वगैरह होती है। लेकिन ये वैसे ही सिंपल वाले दरवाजे हैं जिसमें जैसे जो सिंपल लकड़ी के बोर्ड के होते हैं और पेंट कर देते हैं, ये वो वाले दरवाजे हैं। तो और लाइट कलर है तो बहुत जल्दी जल्दी जो होते हैं गंदे हो जाते हैं। अगर आपका कोई गंदा हाथ ही अगर दरवाजे पे लग जाता है तो उससे भी जो होता है दरवाज़ा गंदा हो जाता है, पेंट में एकदम से जो है छाप आ जाती है। और दरवाज़ों में जो होते हैं छींटे से भी लग रहे थे मुझे, शायद तेल वगैरह के थे। ये पूजा के कमरे वाला जो है, पूजा का जो रूम है उसके बाहर वाला दरवाज़ा है और इसमें सबसे ज़्यादा तेल के निशान नज़र आ रहे थे, क्योंकि पूजा का रूम है, जैसे तेल वगैरह दिया वगैरह जलाते हैं, फिर दरवाजे में हाथ वगैरह हाथ लग जाते हैं तो फिर हो जाता है, गंदा हो जाता है। तो ये मैं साफ़ कर रही थी और मैंने जो है मग्गे में हल्का गुनगुना गर्म पानी लिया था, जो गुनगुना होता है वो, और उसमें लिक्विड डिटर्जेंट डाल दिया था। और एक तो मैंने कपड़ा लिया था कॉटन का और उसके साथ मैंने ले लिया था लोहे का जो जूना आता है, जो बर्तन वाला जो होता है वो लिया था। और लोहे के जूने से तो बहुत इजीली साफ़ हो गया था आराम से। बस मेरे को ये लग रहा था लोहे के जूने से पेंट ना निकले, सिर्फ जो निशान वगैरह है वो निकले। तो ऐसा ही हुआ कि हल्का हल्का हाथ मैंने फेरा तो आराम से सिर्फ दाग धब्बे जो थे वो हट गए थे। तो मैंने ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर देकर साफ़ नहीं करा, तो आराम से साफ़ हो गया था। ये सब काम जो होता है दिवाली से पहले होता है और ये काम मैं इसीलिए पहले कर रही हूँ जिससे कि एकदम से दिवाली के टाइम पे आ, काम का बहुत ज़्यादा बोझ ना पड़ जाए, क्योंकि एकदम से होता है कि ये भी करना है वो भी करना है। और फिर अगर अभी से ही थोड़े साफ़ सुथरे रहेंगे तो उस टाइम पे सिर्फ ये होगा कि एक हल्का सा हाथ मार दो और साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने पूजा का कमरे का हो गया था और बरामदे का और बैठक वाला जो मम्मी का रूम है उसका हो गया था। फिर मैं आ गई थी और ये वाला जो है ये मेरा वाला रूम है, इसका कर रही थी मैं। और ये वाले रूम का जो है मैंने कुंडा लगा के करा और मम्मी और यश जो थे वो अंदर ही थे, क्योंकि वो बाहर बार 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 जो है यश बाहर आ रहा था, तो मैंने सोचा जो है कुंडा ही लगाती हूँ फिर आराम से करूँगी। तो कुंडा लगा के कर लिया था मैंने साफ़ आराम से। और वो दरवाजे के नीचे जो है स्पेस है, जैसे झिरी होती है वो है, तो वो उसमें से जो है यश बार बार अपना हाथ बाहर निकाल रहा था, कभी अपना टॉय बाहर निकाल रहा था। तो मैं जल्दी जल्दी कर रही थी, मैंने बोला कि बच्चा अंदर परेशान हो रहा है, क्योंकि बंद जगह में जो होता है बच्चा बिल्कुल नहीं रुकता, और बच्चे को लगता है कि पता नहीं क्यों अंदर बंद कर रहे हैं तो मैं जल्दी जल्दी कर रही थी। मैंने बोला जल्दी से हो जाए, बस इसको जल्दी से बाहर निकालूँ मैं। और वो उस थोड़ी देर बाद उसने रोना भी शुरू कर दिया था, शायद वो डर गया था कि कमरा क्यों बंद कर दिया इन्होंने। तो यहाँ पे मेरा दरवाज़ा साफ़ हो गया था और दरवाज़ा जैसे ही ये वाला मेरा साफ़ हुआ, मैंने बोला चलो जल्दी से जो है रसोई वाले दरवाज़े को भी कर देती है, क्योंकि दरवाज़ा मैंने ये वाला अपने वाला ओपन नहीं करा, क्योंकि रसोई वाला दरवाज़ा साफ़ करना था और ट्राईपोड इधर ही लगा था। अगर मैं दरवाज़ा खोलती तो फिर यश आके सबसे पहले ट्राईपोड पे ही अटैक करता। तो मैंने बोला जल्दी से ये भी साफ़ कर देती हूँ, फिर एक साथ खोल दूँगी। और रसोई वाला, पूजा वाला, यही दो जो थे यही ज़्यादा गंदे हो रखे थे, क्योंकि रसोई में भी ऑयल वगैरह का काम होता है और दरवाजे में जो है हाथ वगैरह हाथ लग जाते हैं। जैसे हम खाना वगैरह बना, खाना खुना बनाते हैं तो उसके कभी हाथ लग जाते हैं, तो वही हो रखा था, बस थोड़े बहुत दाग धब्बे थे और बहुत अच्छी तरह साफ़ हो गया था। अब मैंने दरवाज़ा खोल दिया था, मैंने बोला चलो यश को चलो अब बाहर आ जाओ, वो बिल्कुल अंदर नहीं रहता। फिर मैंने बोला चलो अब ऐसा करती हूँ, आज इसके लिए जो है, कल इसको एप्पल खिलाया था, एप्पल इसने जो है थोड़ा सा ही खाया था, मतलब हाँ आधे से भी कम खाया था। तो मैंने बोला आज ऐसा करती हूँ, इसको जो हूँ इसका जूस निकाल देती हूँ। तो जूस निकाल के क्या पता वो पी ले, उसको अच्छा लगे। तो मैंने जो था एक एक एप्पल, पहले मैंने सोचा दो एप्पल का निकालती हूँ, फिर मैंने बोला पहले एक ही एप्पल का निकालती हूँ, कहीं ना पसंद आए उसको। तो एक एप्पल ले लिया था मैंने, उसको छील लिया था और छीलने के बाद उसके छोटे छोटे टुकड़े काट के और ये मिक्सर जार में रख दिए थे मैंने। मैंने बोला पहले इसको जो है इसमें अच्छी तरह से मिक्सर में ही जो है इसको पीस लूँगी अच्छी तरीके से, फिर छन्नी से जो है छान लूँगी इसको। और सेब जो है आजकल अब अच्छे आने लग गए हैं, पहले बीच में तो बहुत बेकार क्वालिटी के आ रहे थे, फिक्के फिक्के से आ रहे थे और जूस भी नहीं था उसमें। और अब अब जो है अब अच्छे जूसी भी आ रहे हैं और अब मीठे भी आने लग गए हैं। पहले बीच में जो थे फिक्के फिक्के से खट्टे से आ रहे थे, अब मीठे मीठे भी आ रहे हैं। और अब तो जो है सेब का सीज़न शुरू हो जाएगा, दिवाली के आसपास तो बहुत अच्छे सेब आ जाते हैं और सस्ते भी हो जाते हैं सेब। तो ये जो पीस लिया था मैंने, इसका मिक्सचर सा हो गया था और इसको मैं छन्नी में डाल के इसको दबा लूँगी। और जैसे ही छन्नी में दबाया मैंने, आराम से जो है जूस निकल रहा था इसका, क्योंकि बहुत अच्छे जूस वाले रस थे ये, जूस वाले सेब थे, सॉरी जूस वाले जो थे सेब थे ये। तो मैंने जो हूँ छन्नी में जो हूँ इसको छान लूँगी अच्छी तरीके से दबा दबा के। और एक ही काफ़ी लग रहा था मुझे, क्योंकि सिर्फ यश को ही पीना था, मैं तो खैर पीती नहीं और ना मुझे सेब अच्छे लगते हैं। और जैसे ही सेब को काटो ये एकदम इसका रंग जो होता है काला पड़ने लग जाता है। तो जैसे ही मैंने जूस भी इसका निकाल रही थी, जूस का भी कलर जो था एकदम ब्राउन ब्राउन होता जा रहा था। तो मैंने बोला जल्दी से करके इसको पहले जल्दी से सबसे पहले सब काम छोड़ के ये जूस को निकाल के रखूँगी नहीं मैं, तुरंत जो है पहले यश को ही पिलाऊँगी, क्योंकि फिर रख के जो होता है और ज़्यादा जो होता है काला काला हो जाता है और टेस्ट में भी फ़र्क हो जाता है। और जूस जो होता है ये तो तुरंत निकाल के तुरंत पीना ही सही लगता है।
तो जूस निकल गया था, फिर मैंने बोला चलो सबसे पहले इसी को पिला देती हूँ। तो मैं इसको पिला रही थी और पहले तो ये आराम से पी रहा था और पीते पीते फिर इसको थोड़ा सा ये लगा मुझे कि अब ये जो है छोड़ने वाला है। तो फिर मैंने इसको इसके साथ फिर वही ड्रामे शुरू करने पड़ते हैं। इसको बीच बीच में जो होता है खाने में जो होता है ये बहुत दिक्कत करता है खाने में, पीने में। बस सिर्फ दूध ही ऐसी चीज़ है जो ये आराम से इजीली पी लेता है, बाकी तो हर चीज़ में इसके नखरे रहते हैं। पर फिर भी जो होता है बच्चे के साथ तो ये होता है किसी ना किसी तरह उसको खिलाना ही पड़ता है। और ये काम जो है सिर्फ एक माँ ही कर सकती है, बाकियों के बस की तो है नहीं बिल्कुल। बच्चा जो होता है सिर्फ माँ के, माँ का ही जो होते हैं बातों को समझ सकता है और उसी के साथ जो होता है वो करता है वो, बाकी तो किसी का कहना नहीं मानता। और यश को जब मैंने जूस पिला दिया था फिर वो मम्मी के पास चले गया था। तो मैंने बोला चलो अब मैं दिन के खाने में लग जाती हूँ। सबसे पहले जो है ये बैंगन रखे हुए थे और बैंगन जो है कई दिन के हो गए थे, मैंने बोला कहीं ख़राब ना हो जाए। सबसे पहले इसका जो है आज भरता का नंबर लगाती हूँ, क्योंकि पिछली बार भी बैगन आए थे और भरते की जगह बैगन की सब्ज़ी बन गई थी। तो फिर इन्होंने मेरे को बोला था कि तूने भरते के लिए बैगन बनाए मंगाए थे और तूने सब्ज़ी बना दी। तो मैंने बोला आज बताती नहीं हूँ, पहले देखूँगी अगर बना तो तभी दिखाऊँगी, मतलब पहले से नहीं बोलती कि भरता बना रही हूँ। तो भरते को जो है मैं ऐसे बीच बीच से काट काट के देख लेती हूँ कीड़े ना हो। तो ये दो टुकड़े थे, इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट हुआ तो मैंने अलग कर दिए थे। मैंने बोला चलो अलग कर देती हूँ उसको, थोड़ा सा भी डाउट हो तो। और फिर काट काट के मैंने देख लिया था, बाकी साफ़ था। एक बैगन जो था वो ठीक था, एक में थोड़े बीज से थे। अब इसमें मैं तेल लगा के इसको भून लूँगी और तेल लगा के भुनने से होता है फिर इसके जो छिलक होते हैं आराम से इजीली निकल जाते हैं, वरना फिर छिलक निकालने में प्रॉब्लम होती है। तो दोनों गैसों में लगा दिए थे मैंने दोनों बैंगन। और भुने हुए बैंगन जो होते हैं ये वाले, ये बैंगन भुनने के लिए एक जो जाली सी आती है वो भी मेरे को लेनी है, देखूँगी अगर मार्केट में मिलेगी तो वो मैं लूँगी। उसमें जो होता है आराम से रख के इजीली हो जाते हैं। तो यहाँ पे दोनों बैंगन मेरे भुन गए थे और बैंगन में जो मैं चक्कू ऐसे मार के देख लेती हूँ, उससे पता चल जाता है भुने हैं कि नहीं भुने हैं। तो अगर इजीली चक्कू अंदर घुस जाए और निकल जाए तो इसका मतलब हो गए। अब इसको मैं रख दूँगी ठंडा होने के लिए। इतनी देर बैंगन ठंडे होएगे मैं और काम कर लेती हूँ। और अब मैं जो हूँ ये किताब जो मैंने एक मंगा बना रखी है पोस्ट ऑफिस की, जो यश की मैंने बताया भी था अपने पुराने वीडियोस में, पीपीएफ अकाउंट खुलवा रखा मैंने यशु का, तो उसका मैं फॉर्म भर रही थी क्योंकि कल जो थे मौसी भी आई थी, मौसी ने यशु के लिए पैसे दिए थे और थोड़े से पैसे इसके पहले के रखे हुए थे। फिर ये होता है कि बच्चे के पैसे इधर उधर हो जाते हैं, खर्च खुर्च हो जाते हैं और बच्चे के पैसे जो होते हैं वो बच्चे के काम ही आने चाहिए। तो मैंने इसका अकाउंट खुलवा रखा तो फॉर्म भर रही थी, मैंने बोला जाके ये पैसे जमा कर आएँगे वरना फिर पैसे इधर उधर ना हो जाए, तो फॉर्म भर दिया था मैंने इसका। और इतनी देर में आई फिर बैगन भी ठंडे हो गए थे और मैंने उसको छील के जो है बैगन को साफ़ कर लिया था छिलक वगैरह उसके। और फिर मैंने बोला चलो इसको जल्दी से छौंक देती हूँ क्योंकि टाइम भी हो गया था।
तो मैंने बोला चलो जल्दी से फ्राई कर देती हूँ इसको। फिर कढ़ाई में जो है तेल डाल दिया था। तेल डालने के बाद उसमें जीरा डाल दिया था और जीरा जब ब्राउन हो गया था तो उसमें प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल दी थी। और भरते में तो खूब सारी प्याज भी, प्याज और टमाटर, अदरक, लहसुन मसाला जो होता है खूब सारा होना चाहिए, तभी बैगन के भरते में टेस्ट आता है, वरना बैगन में तो बकबका सा टेस्ट होता है, बैगन में अपना कोई टेस्ट नहीं होता। सिर्फ मसाले वगैरह जो भी आप ग्रेवी वगैरह जो भी इसमें डालोगे उसी का टेस्ट आता है। तो बैगन का भरता तो हमारे घर में सब आराम से खा लेते हैं, किसी को कोई ना नाक नहीं चढ़ाता, वरना कभी किसी चीज़ में जो होती है किसी को अच्छी लगती है, किसी को नहीं अच्छी लगती, बहुत सारी चीज़ें होती है। और ये सब जो होती है लेडीज़ को ही देखनी पड़ती है कि ये चीज़ बना रही हूँ, ये खाएगा, ये नहीं खाएगी, या मतलब ऐसा सबके साथ होता है, मेरे साथ नहीं आप लोगों के साथ भी होता होगा। बहुत कम ऐसी चीज़ें होती है जो सब लोग घर के सारे लोग आसानी से खा लें। तो जब प्याज हो गई थी ब्राउन तो मैंने उसमें सारे सूखे मसाले डाल दिए थे, जो भी सूखा धनिया, हल्दी, नमक, मिर्च, अमचूर और कुटा हुआ धनिया वो डाल दिया था। और उसको डालने के बाद जो है टमाटर डाल दूँगी। टमाटर मैंने जो है इसमें चॉपर में चॉप कर लिए थे और ये जो चॉपर है ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही काम आता है लेडीज़ की, तो बिल्कुल ही बहुत ही समस्या हल कर दी इसने। जैसे प्याज काटने में इतने आँसू आते थे, बहुत बुरी हालत हो जाती थी, सारी समस्या इसने हल कर दी। और अभी थोड़े टाइम से ही आया है ये, मेरे को तो बहुत अच्छा लगने लगा है ये बिल्कुल। इसके बिना तो जो है अब काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो टमाटर में से जब थोड़ा सा तेल छोड़ दिया था साइडों से तो मैंने उसमें जो है कसूरी मेथी डाल दी थी। कसूरी मेथी डाल के अब मैं इसको अच्छी तरह से भून लूँगी और भूनने के बाद जो है फिर बैगन इसमें डाल दूँगी। और भरते में जो है थोड़ा सा टाइम लग जाता है क्योंकि खूब मंदी मंदी आंच में भूनते रहना पड़ता है इसको। और पानी वगैरह भी नहीं डालते तो खूब बिना उसके जो है खूब ध्यान भी रखना पड़ता है, बार बार आ के देखना पड़ता है कि कहीं लग ना जाए। और इसको डाल के पहले तो मैं तीन से चार मिनट तक इसको ऐसे ही जो है अच्छी तरह से मैश कर लूँगी, जिससे कि इसके जो टुकड़े मोटे मोटे हैं वो अच्छी तरह से जो है वो मैश हो जाए, मोटे मोटे टुकड़े ना आए। और खूब तीन चार मिनट तक ऐसे इसको चलाती रहूँगी। और बैंगन में जो होता है कुछ लोग मटर के दाने भी डालते हैं, वो भी अच्छे लगता है, पर मटर अभी है नहीं और अभी मार्केट में मटर अच्छी आ भी नहीं रही है। और अभी जैसे सर्दियाँ आ जाएगी तब बहुत अच्छी मटर आ जाएगी। अभी मैं गई थी मटर लेने के लिए थोड़े दिन पहले, पर सूखी मटर थी तो फिर मैंने नहीं ली क्योंकि टेस्ट भी नहीं आता है। और फिर जब इसको ढक के रख दिया था मैंने तो बीच में इसको मैंने तीन चार बार आके चला लिया था और तीन चार बार आके ये रेडी हो गया था तो मैंने खाना लगा लिया था। रोटी है, अदरक का लच्चा है, भरता है और इसके साथ मैंने आज लौकी की सब्ज़ी बनाई थी, वो मैंने शेयर नहीं करी क्योंकि सिंपल लौकी बनाई थी हींग जीरे से छौंक के। तो आ जाइए आप लोग भी खाना खा लीजिए, बहुत ही टेस्टी अम्मी भरता बना था।
hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे।
और दिन का खाना हो गया था। आ, काम हो चुका है सारा। अब जो है रेस्ट करने का टाइम है। थोड़ा सा दिन का टाइम जो होता है थोड़ा रेस्ट करने का मिल जाता है। मेरे को बहुत अच्छा लगता है। थोड़ी बॉडी रिलैक्स हो जाती है क्योंकि सुबह छः बजे से उठी रहती हूँ। सुबह छः बजे से लेकर अब जो है तीन बजे जो होता है तीन बजे का टाइम ऐसा मिलता है कि अब जाके थोड़ा सा रेस्ट मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। और अभी भी रेस्ट नहीं करूँगी मैं पहले मैं वीडियो का अभी एंड करने के बाद जो है वीडियो की एडिटिंग कर दूँगी क्योंकि शाम को या रात को टाइम नहीं लग पाता है। और फिर जब मैं सुबह से जो है दिन तक बिजी रहती हूँ तो फिर मैं सोचती हूँ यार शाम को जो है थोड़ा सा फ्री रहती हूँ क्योंकि थक भी जाती हूँ। और दूसरा है फिर ये है कि यश को भी थोड़ा टाइम देना पड़ता है। दिन में तो जो है मम्मी उसको संभाल लेती है पर शाम को जो होता है मम्मी पूजा करती है तो फिर टाइम नहीं निकल पाता मम्मी के पास। तो शाम को जो है मैं सोचती हूँ कि शाम का जो टाइम है पूरा जो है यश के साथ रहूँ, उसके साथ टाइम स्पेंड करूँ, जिससे कि बच्चे को भी अच्छा लगता है। क्योंकि दिन में जो होता है वो नहीं रहता मेरे पास, आना चाहता है वो मेरे पास, पर मैं मना कर देती हूँ कि अभी नहीं अभी नहीं, तो थोड़ा मेरे को बुरा भी लगता है। पर फिर तभी मैं जो हूँ शाम का टाइम मैं ये सोच के रखती हूँ शाम को वीडियो वगैरह ना ही बनाऊँ, एडिटिंग वगैरह का काम दिन में ही निपटा दूँ, जिससे कि शाम को मैं फ्री हूँ और छत वगैरह में चली जाती हूँ उसको लेके, उसको अच्छा लगता है। मतलब सारा टाइम जो है शाम का कोशिश करती हूँ मैं उसी के साथ स्पेंड करूँ। और कल मेहमान आए थे और मैंने वीडियो में जो था नहीं डाला उनको, मतलब उनकी कोई वीडियो शेयर नहीं करी आप लोगों के साथ, क्योंकि मैंने पूछा था तो फिर वो लोग कंफर्टेबल नहीं थे। उन्होंने बोला नहीं अभी रहने दो, ये है वो है। फिर मैंने बोला अच्छा नहीं लगता। और फिर उनको आने में भी जो था वो मैं आप लोगों को बताई थी ना एक डेढ़ दो बजे तक आएंगे, लेकिन वो आए चार साढ़े चार बजे। वो आ रहे थे एक्चुअली हरिद्वार से मेरी मौसी आई थी और उनको जो था वो डॉक्टर को दिखाना था, तो फिर उनको देर हो गई थी वहाँ पे, तो वो आए चार चार साढ़े चार बज गए थे। और फिर मैंने बोला कि चलो बहुत लेट भी हो गया और फिर वो बहुत थके हुए थे, अच्छा नहीं लगता जैसे कहीं से कोई आए थका हुआ और हम उनकी वीडियो बनाने लग जाए। तो फिर मैंने बोला चलो छोड़ो, फिर कभी शेयर कर दूंगी। और अभी जो है थोड़े दिन बाद आएगी मौसी, तो मौसी मेरे को कह रही थी कि अभी मैं थोड़े दिन बाद आऊँगी, फिर आराम से जो है एक दो दिन के लिए आऊँगी, फिर आराम से तेरी वीडियो में आऊँगी। और तो मैंने बोला चलो छोड़ो, फिर बाद में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, बाद में आप लोगों को मिलवाऊंगी अपनी मौसी से। और मेरी मौसी जो है हरिद्वार में रहती है, तो आप लोगों को जल्दी उनसे मिलवाऊंगी जब वो आराम से आएगी एक दो दिन के लिए, फिर आराम से खूब सारी बातें करेगी उनके साथ बैठ के। और हाँ, और मेरे को आप लोगों से ये बात करनी थी कि कुछ लोगों के कमेंट आ रहे थे, कुछ सब्सक्राइबर मेरे को कमेंट करके पूछ रहे थे कि दीदी आपके हस्बैंड क्या करते हैं आप बताओ। तो दो तीन के दो तीन के आए थे, आ, हाँ दो तीन के आए थे, कल दो तीन के आए थे और आज भी आए, एक दो तीन, एक या दो के और आए थे। तो मैंने सोचा चलो अब बार बार क्या कमेंट में क्या रिप्लाई करना, क्योंकि एक दो या तीन का है तो चलो कमेंट में रिप्लाई कर दो, पर ज़्यादा के आते हैं तो फिर अजीब लगता है बार बार हर किसी को बताना। तो मैंने सोचा चलो वीडियो में ही आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी। तो मेरे जो हस्बैंड है वैसे वो लॉन टेनिस कोच है, जो लॉन टेनिस गेम होता है आप लोगों को पता होगा, वो उसके कोच है।
और यहाँ पे जो है देहरादून में स्कूल है, उसी में है वो लॉन टेनिस कोच है। और अभी तो स्कूल बंद है, आ, मार्च से स्कूल बंद है, तो अभी तो जो है स्कूल की छुट्टियाँ हैं और पता भी नहीं कि स्कूल कब खुलेंगे। और वैसे सही भी है क्योंकि बच्चों के साथ जो होता है बहुत डर होता है, और ये बीमारी तो वैसे ही इतनी जो है खतरनाक हो चुकी है और अब तो जो है बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो गई है, तो इसलिए थोड़ा डर लगता है। और जब तक वैक्सीन वगैरह नहीं बनती है तब तक तो बिल्कुल आ, मन ही नहीं है। अगर मेरा भी बच्चा है जैसे यश, तो मैं भी उसको बिल्कुल ना भेजूं। और लॉन टेनिस कोच है वो, और उसके अलावा जो है वो कोर्ट में जो है एडवोकेट भी है। मैंने भी जो है लॉ करी हुई है और उन्होंने भी लॉ करी हुई है। मैं तो अभी खैर कोर्ट नहीं जाती हूँ क्योंकि यश के वजह से जब से यश हुआ तब से तो बिल्कुल मैंने छोड़ दिया है, लेकिन वो जाते हैं कोर्ट में, कोर्ट के जो है जो भी जितने भी काम होते हैं, केसेस वगैरह आते हैं, वो सब देख लेते हैं। और अगर मेरा भी कोई काम आता है, अगर मेरे थ्रू भी कोई आता है, तो मैं भी अपना जो हूँ काम उनको दे देती हूँ, मैं बोल देती हूँ आप करा देना। तो ऐसी जो है वो लॉन टेनिस कोच भी है और वो एडवोकेट भी है। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि फिर ये होता है ना, जैसे जैसे क्या होता है कि जैसे हम किसी के वीडियो देखते हैं तो हमारे मन में जो होता है बहुत सारे सवाल होने लग जाते हैं, और होते भी है ये, मतलब मैं भी अगर किसी के वीडियो देखूंगी तो मेरा भी मन करता है कि पूछने का कि फैमिली के बारे में, घर के बारे में, हस्बैंड के बारे में होता ही है। तो अगर आप लोगों को कुछ पूछना होता है तो आप कमेंट कर दिया करो, और मैं जो हूँ वीडियो में उस चीज़ को जो हूँ उसके बारे में जो है बात कर लिया कर, करूँगी, बता दिया करूँगी आपको। और अच्छा लगता है वैसे अगर कोई कुछ पूछता है तो, ये तो लगता है कम से कम कोई हमारे वीडियो देख रहा है और कोई क्वेश्चन करता है, कुछ पूछता है, अच्छा लगता है। तो चलिए करते हैं फिर इस वीडियो का एंड। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, और मेरे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलेंगे फिर कल और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।